हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ रेखा और रेखा the indian mom में आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं आप सब? I hope बिल्कुल अच्छे। फ्रेंड्स, आज हम आपके लेके आए हैं इंस्टेंट sandwich recipe. बनाने में बहुत ही आसान है, इसको आप Tricolour sandwich भी बोल सकते हैं और बहुत ही सुंदर भी है, जितना टेस्टी है उतना सुंदर भी है। तो फ्रेंड्स, आइए Tricolour sandwich बनाना स्टार्ट करते हैं। Tricolour sandwich बनाने के लिए हमने यहाँ पे ली है एक बड़े साइज़ की शिमला मिर्च। सबसे पहले हम शिमला मिर्च को कट कर लेंगे, बीज हटा देंगे। अब हम शिमला मिर्च को रफली कट कर लेंगे। अगर आप चाहें तो शिमला मिर्च को कद्दूकस भी कर सकते हैं। ये देखिए, हमने इस तरीके से रफ इसको कट कर लिया है। हमें शिमला मिर्च को बारीक कट करना है, इसलिए हमने लिया है हैंडी चॉपर। हैंडी चॉपर में हम रफली कट की हुई शिमला मिर्च डाल देंगे। अगर आपके पास में हैंडी चॉपर नहीं है तो आप इस तरह से जो बारीक वाली साइड होती है कद्दूकस करने के लिए, इससे भी आप इसको कद्दूकस कर सकते हैं। और जिसमें जूस निकलता है, यानी कि ये जूसी होती है, पानी निकलता है, उसको आप निचोड़ के अलग कर दें। देखिए, हैंडी चॉपर में हमने कितना अच्छे से बारीक कट कर लिया है शिमला मिर्च को। हमने लिया है कॉटन का कपड़ा और इसमें हम बारीक कट की हुई शिमला मिर्च को डाल देंगे। आप चाहें तो चलनी में भी रख सकते हैं, कुछ देर के लिए इसको चलनी में रख दें तो जो एक्स्ट्रा जूस है, यानी कि जो इसमें सब्जी में पानी होता है, वो निकल जाएगा और सब्जी ड्राई हो जाएगी। देखिए, इस तरह से इसको हल्का हल्का घुमा घुमा करके हम शिमला मिर्ची में जो पानी है इसको हम निकाल देंगे। इससे क्या होगा कि sandwich तीखा भी नहीं बनेगा और ब्रेड जो सॉफ्ट हो जाती है एकदम, वो सॉफ्ट होके टूटेंगी भी नहीं। शिमला मिर्च को वापस से बाउल में डाल देंगे। इसी तरह से हमने गाजर को भी तैयार करके रखा है। गाजर को हमने बारीक बारीक कद्दूकस कर लिया था और इसको अच्छे से निचोड़ के और रख दिया है, एकदम ड्राई हो चुकी है। और साथ ही हमने लिया है आधा कटोरी पनीर। पनीर को भी हमने कद्दूकस करके रखा है। सभी सब्जियां तैयार हैं। सबसे पहले हम डाल देंगे पनीर के अंदर आधा छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर और साथ ही हम डाल देंगे लगभग एक से डेढ़ चम्मच के आसपास मेयोनीज। मेयोनीज को पनीर के अंदर अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब हम डाल देंगे गाजर के अंदर छोटा आधा चम्मच नमक। शिमला मिर्च में भी डाल देंगे। नमक हमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालें, नमक ज़्यादा नहीं हो जाए। गाजर में हम डाल देंगे थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप स्पाइसी पसंद करते हैं तो डालें, वरना स्किप कर दें। साथ ही हम डाल देंगे दो चम्मच टमाटो केचप। गाजर को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
शिमला मिर्च में हमने नमक डाला है, मिर्ची नहीं डाली है। हमने यहाँ पे हरी चटनी बना के तैयार रखी हुई है। हरी चटनी में हमने हरा धनिया, हरी मिर्च और नमक डाल के इसको ग्राइंड कर लिया है। शिमला मिर्च के अंदर हमने एक चम्मच हरी चटनी डाल दी है। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। देखिए, tricolour sandwich बनाने के लिए हमारी सभी सब्जियाँ बिल्कुल रेडी हो चुकी हैं। कलर भी बहुत बढ़िया आ रहा है। आइए अब फटाफट से sandwich बनाना स्टार्ट करते हैं। हमने यहाँ पे रूटीन में काम आने वाली ब्रेड ली है, जो हम रूटीन में यूज़ में लेते हैं वही ब्रेड है। सबसे पहले कॉर्नर्स को कट कर लेंगे। इसी तरह सारी ब्रेड स्लाइस को तैयार कर लेंगे। सभी ब्रेड स्लाइस को हमने तैयार कर लिया है। हमने यहाँ पे बटर मेल्ट करके रखा है। सबसे पहले हम ब्रेड पर बटर लगा देंगे, अच्छी तरह से लगा देंगे। सबसे पहले हम पनीर लगा देंगे और पनीर को अच्छी तरह से फैला देंगे और काफ़ी मोटी मोटी लेयर लगाएंगे ताकि sandwich खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। देखिए, इस तरह से अच्छी तरह से फैला दें। बहुत ही इजी और बहुत ही बढ़िया बनने वाली रेसिपी है। फटाफट से sandwich बनके तैयार हो जाता है। देखिए, दोनों साइड्स में हमने पनीर लगा दिया है। फ्रेंड्स, हाँ एक बात और, अगर आप वीडियो पर नए आए हैं तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक जल्दी से जल्दी पहुंच जाए। आइए रेसिपी को आगे स्टार्ट करते हैं। ब्रेड पे हमने पनीर लगा दिया है। इसको इस तरह से देखिए आपस में ज्वाइन कर देंगे, कितनी बढ़िया लग रही है। अब हमने ली है ग्रीन चटनी। एक ब्रेड स्लाइस पर हम ग्रीन चटनी लगा देंगे। ग्रीन चटनी में हमने सिर्फ हरी मिर्च डाली है, लाल मिर्च बिल्कुल भी नहीं डाली है, नहीं तो sandwich बहुत ज़्यादा स्पाइसी हो जाएगा और बच्चे नहीं खा पाएंगे। मसाले आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही इसमें ऐड करें। देखिए, ब्रेड स्लाइस पर हमने शिमला मिर्च की लेयर भी लगा दी है और काफ़ी मोटी-मोटी लेयर लगाई है। इससे फ्लेवर और टेस्ट दोनों ही बहुत बढ़िया आते हैं। जो लास्ट ब्रेड स्लाइस रह गई है उस पर हम लगा देंगे टमाटो केचप। ब्रेड स्लाइस पे टमाटो केचप लगाने के बाद जो हमने गाजर का मटेरियल तैयार करके रखा है, गाजर को भी हम ब्रेड स्लाइस पे लगा देंगे।
देखिए, तीनों ब्रेड स्लाइस तैयार हो गई हैं। अब हमने जो पनीर वाली ब्रेड स्लाइस तैयार की थी, इसको हम शिमला मिर्च वाली ब्रेड स्लाइस पे इस तरह से लगा देंगे और हल्का सा प्रेस कर देंगे। इसके ऊपर से हम लगा देंगे गाजर वाली स्लाइस, जिसमें हमने गाजर लगा के रखी है। देखिए, हल्का सा हाथ से इसको इस तरह से प्रेस कर देंगे। कितना बढ़िया हमारा Tricolour sandwich बनके रेडी हुआ है। देखिए फ्रेंड्स, हमने Tricolour sandwich को सर्व भी कर दिया है। लुकिंग में कितना बढ़िया और कितना टेस्टी लग रहा है। आप इसको ऐसे भी खा सकते हैं, आप इसको हरी चटनी के साथ भी खा सकते हैं, सॉस के साथ में भी खा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, रेसिपी को ट्राई करें, टेस्ट करें और अपने कमेंट्स हमसे शेयर करें। हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करें। Thank you, thank you so much. Have a nice day.